दोस्तों, yes bank की बात करें तो यहाँ पे दो तीन बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। yes bank F&O में शामिल होने जा रहा है। अब आप देख सकते हो ये इसके लिए एक बड़ा अचीवमेंट है। आने वाले इसमें निवेश बढ़ने की संभावना बनेगी। यहाँ पे इस दूसरी तरफ देखें तो yes bank के ऊपर पेनल्टी लगी है। क्या है पूरा मामला उसको समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा अक्टूबर के म्यूचुअल फंड के आंकड़े निकल कर आए जो बहुत ही ज़्यादा चौंकाने वाले हैं। यहाँ पे कुछ और भी अपडेट है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। yes bank ने अपने एफडी में बदलाव कर दिया है। अब yes bank का स्टॉक जो इस समय ट्वेंटी रुपीज़ से नीचे, क्या इस लेवल पर खरीदारी करनी चाहिए, क्या है आगे की संभावना, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले yes bank के कारोबार की बात कर ले तो देख सकते हो कि 19.32 पर क्लोजिंग थी, 1.20% की तेज़ी के साथ। अब यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि बीस रुपये से स्टॉक नीचे आ गया और दबाव में दिखाई दे रहा है इस समय, क्योंकि जब तक 20 के ऊपर है तब तक एक इसमें तेज़ी की संभावना दिखती है, अब 90 के नीचे थोड़ा सा दबाव दिखता है। अब यहाँ पे जो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है, yes bank ने एक्सचेंज को जानकारी दी है कि उनको एक यहाँ पे कम्युनिकेशन रिसीव हुआ है नवंबर फोर्टीन को, जिसमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से उनके ऊपर एक मॉनेटरी पेनल्टी लगाई गई है टेन थाउजेंड रुपीज़ की। तो ये देख सकते हो कि आरबीआई की तरफ से पेनल्टी लगी है yes bank पे, तो सेवा की कमी की वजह से ये पेनल्टी लगी है। तो देख सकते हो कि आरबीआई के रूल्स के तहत जो बैंकों को सर्विस प्रोवाइड करनी चाहिए कस्टमर को, उनमें कुछ कमी रह गई है, जिसकी वजह से यह एक पेनल्टी लगाई गई है। अमाउंट बहुत छोटा है लेकिन पेनल्टी पेनल्टी होती है। इसका मतलब yes bank के जो मैनेजमेंट है उसमें अभी भी कुछ कमियां है, जो एम्प्लॉयज़ है उनको उतनी तरह से ट्रेन नहीं किया है कि वो इस तरह से जो सेवा दे रहे कस्टमर को उसमें अभी भी कुछ कमी रह गई है। तो ये yes bank के लिए एक तरह से सेटबैक है और yes bank को इसमें कुछ बड़ा करना होगा ताकि आने वाले इसमें इस तरह से आरबीआई के द्वारा उन पर पेनल्टी न लगे सेवा की कमी की वजह से। अब जो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी एनएसई ने तेरह नवंबर को जो घोषणा की है, 45 जो नए शेयर है उनको फ्यूचर एंड ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट के लिए चुन लिया गया है, उनमें ट्रेडिंग शुरू हो जाएगी। तो देख सकते हो कि 29 नवंबर से उनमें ट्रेडिंग शुरू होगी। इसमें लिस्ट में एलआईसी है, जियो फाइनेंशियल सर्विस है, अदानी एनर्जी और yes bank भी शामिल है। तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है yes bank के लिए। yes bank को अब इस लिस्ट में शामिल कर लिया गया, मतलब यह है कि 29 नवंबर से F&O के कॉन्ट्रैक्ट में ये काम करना शुरू करेगा। इससे नया फ्रेश इन्वेस्टमेंट आने की संभावना बन जाएगी।
और सबसे जो बड़ी बात है कि कोई अगर F&O में अगर ट्रेड कर रहा है स्टॉक तो उस पर विश्वास और बढ़ जाता है, वो स्टॉक फंडामेंटली भी मजबूत लगता है, तभी उसको उसके लिए हिसाब से मान चुना गया है। तो ये जो कंपनियां 45 कंपनियां उनमें आने वाले इसमें निवेश भी आएगा और yes bank भी आने वाले इसमें बेहतर करता हुआ दिखाई देगा। तो ये काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है yes bank के लिए। इस लिस्ट में सबसे ऊपर आपको अदानी एनर्जी सॉल्यूशन दिखाई देगा, फिर नंबर 2 पे अदानी ग्रीन एनर्जी है, Angel One limited, Apollo tubes limited, Adani total gas limited, bank of India, BSE limited, computer age management service limited, central deposit services India limited, इसके अलावा CESC limited, इसके अलावा CG power and industrial solution limited, Cyient limited, Delhivery limited, DMart avenue supermart limited, इसके अलावा देखें तो HFCL limited, हुडको housing and urban development corporation limited, Indian bank, इसके अलावा RBI infrastructure development limited, Indian railway finance corporation limited यानी IRFC, Jio financial service limited, Jindal stainless limited, JSW energy limited, Kalyan jewellers India limited, KI industries limited, KPIT technology limited, life insurance corporation यानी LIC, Lodha Macrotech developers limited, इसके अलावा Max health care institute limited, NCC limited, इसके अलावा HSPC limited, इसके अलावा FSN e commerce ventures limited, oil India limited, Paytm one ninety seven communication limited, PB fintech limited, Poonawalla Fincorp, इसके अलावा Prestige estate project limited, HJVN limited, Sona BMW precision forging limited, supreme industries limited, Tata Elxsi limited और इसके अलावा tube investment and of India limited, union bank of India, Varun beverage, yes bank limited और जोमेटो लिमिटेड। तो ये 45 कंपनियां जिनको इसमें शामिल कर लिया गया है। अब यहाँ पे अक्टूबर के म्यूचुअल फंड के नए जो है आंकड़े निकल कर आए जो बहुत ही ज़्यादा चौंकाने वाले हैं। अक्टूबर मंथ में इस गिरावट का फ़ायदा उठा के 34 म्यूचुअल फंड ने फ्रेश इन्वेस्टमेंट शुरू कर दिया है, यानी नई एंट्री हो चुकी है 34 म्यूचुअल फंड की। सामने सिर्फ 3 म्यूचुअल फंड ने यहाँ से एग्जिट किया है। इसका मतलब यह है कि इस स्टॉक के अंदर गिरावट का फ़ायदा उठा के म्यूचुअल फंड ने जम के खरीदारी शुरू कर दी है। तो जो लोग कह रहे हैं कि yes bank से सारा निवेश लोग निकाल रहे हैं, वो बात बिल्कुल यहाँ पे गलत साबित हो रही है। अक्टूबर मंथ में फ्रेश इन्वेस्टमेंट बहुत सारा हुआ है म्यूचुअल फंड की तरफ से। तो भले ही एफ आई बाजार से पैसे निकाले हो, लेकिन इंडिया के जो बड़े फंड हाउस है उन्होंने अब खरीदारी शुरू कर दी है और ये बहुत बड़ा शुभ संकेत है। यहाँ पे कुछ बड़े म्यूचुअल फंड हैं जिन्होंने काफ़ी बड़ा निवेश किया है, जिसमें निप्पॉन इंडिया ETF की तरफ से 20.45 करोड़ का AUM किया है। Motilal Oswal Nifty mid cap 150 index ने भी 21.81 करोड़ का AUM लिया है और Nippon India Nifty mid cap 150 index ने 18.37 करोड़ का AUM लिया है। तो ये निवेश तो बहुत सारा है, लेकिन अब आप देखें तो इसको जो सिर्फ 2 डिजिट में उसको एक बार देख लेते हैं तो Mirae asset Nifty mid cap 150 ने भी 10.47 करोड़ का AUM किया है।
और भी बहुत सारी है। निवेश काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन अब सबको डिस्कस नहीं कर सकते, वीडियो लंबा हो जाएगा। लेकिन एलआईसी म्यूचुअल फंड ने भी यहाँ पे 9.97 करोड़ का एयूम किया है, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे एसेट मैनेज अंडर मैनेजमेंट आपको दिखाई देगा। ये बात क्लियरली समझ में आ सकते हो कि yes bank आने वाले समय बेहतर कर सकता है। अब yes bank ने अपने बिजनेस को मजबूती प्रदान करने के लिए एक बड़ा फैसला और किया है। पहली बार काफ़ी समय के बाद yes bank ने अपने एफडी पर ब्याज दर को घटा दिया है। अब यहाँ पे फिलहाल देख रहे हो yes bank ने तीन करोड़ रुपए से कम की जमा राशि पर जो एफडी दर है उसमें 25 बीपीएस पॉइंट की कटौती कर दी है और ये संशोधित एफडी ब्याज दरें पाँच नवंबर 2024 से प्रभावी हो चुकी है। संशोधन के बाद जो आम नागरिक है अब उनको 3.25 परसेंट से लेकर 7.75 परसेंट तक का एफडी पर ब्याज मिलेगा, यानी हाईएस्ट 7.75 परसेंट रहेगा। जो सीनियर सिटीजन्स है उनके लिए 3.75 परसेंट मिनिमम है और मैक्सिमम 8.25 परसेंट है। अठारह महीने की एफडी पर 7.75 परसेंट और देख सकते हो कि जो उच्चतम है वो 8.25 परसेंट ब्याज दर दी जाएगी। तो अब देख सकते हो कि yes bank ने अपने बिजनेस में अपने प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए फैसला किया कि एफडी की ब्याज दरें थोड़ी सी घटा दी है। अब यहाँ पे एसबीआई की बात करें तो एसबीआई जो है इस समय सामान्य नागरिक को 3.50 परसेंट और जो सीनियर सिटीजन को 7.10 परसेंट का इस समय फ़ायदा दे रही है। और जो हाईएस्ट है वो फोर परसेंट है और सीनियर सिटीजन के लिए seven point six zero percent है। तो फिलहाल देख सकते हो कि अभी एसबीआई से इसका थोड़ा ज़्यादा है yes bank का एफडी के ब्याज दर। और अगर हम बात करें आईसीआईसीआई bank की तो आईसीआईसीआई bank का भी थ्री परसेंट से लेकर seven point two five percent है और जो सीनियर सिटीजन उनका थ्री पॉइंट फाइव जीरो से लेकर seven point eight zero percent है। तो फिलहाल आप देख सकते हो आईसीआईसीआई bank से अभी भी काफ़ी अच्छा है। और एचडीएफसी bank की भी बात करें तो three point five zero percent लेकर seven point eight five percent का है वरिष्ठ नागरिकों के लिए और आम जनता के लिए थ्री परसेंट से लेकर three point seven point three five percent है। तो कुल मिला के H D F C bank और आई सी आई सी आई bank से अभी भी yes bank का अगर आप देखेंगे तो इंटरेस्ट रेट ठीक है, भले ही कम किया हो। तो देख सकते हो कि yes bank लगातार अच्छे फैसले ले रही है, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि आने वाले समय yes bank बेहतर कर सकती है। वैसे भी yes bank का जो सबसे बड़ा अचीवमेंट है डिजिटल ट्रांजैक्शन में, दूसरी बैंकों को पछाड़ के ये अपनी नंबर वन पोजीशन हासिल किए हुए है। और एक तरह से देखें तो इसकी और एक्सिस bank की टक्कर चल रही है, दोनों में इस मामले में होड़ है कि कौन आगे बढ़े। लेकिन आप क्लियरली समझ सकते हो कि yes bank आने वाले समय बेहतर कर सकता है। प्राइस इसकी बिल्कुल कौड़ियों के भाव में आने वाले समय बेहतर होने की पूरी उम्मीद है। ऐसे में एक इन्वेस्टमेंट का मौका बनता है। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.